बच्चों, मनुष्य की तीन मूलभूत आवश्यकताएँ होती हैं, ये हम सभी को पता है, और वो है भोजन, वस्त्र और मकान। तो ये तीनों ही मूलभूत आवश्यकताओं में यदि हम देखें तो भोजन और वस्त्र के बाद तीसरी मूलभूत आवश्यकता हमारी आवास या मकान की होती है। और अपनी इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए मनुष्य जो है वो घर का या मकान का निर्माण करता है। और हम सभी जानते हैं कि मकान या घर की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है। इसकी आवश्यकता हमें विश्राम करने के लिए या अपने संपत्ति की सुरक्षा करने के लिए, ये सभी के लिए हमें एक आवास और उस आवास के रूप में घर या मकान की आवश्यकता होती है। तो ये घर या मकान जब आ, कई घरों या मकानों का समूह होता है, एक साथ कई घर और मकान होते हैं, तो इससे बस्तियों का निर्माण होता है। एक आवास हुआ, वो आवास की मूलभूत इकाई जो है, या हम कहें कि बस्ती की ही मूलभूत इकाई घर या मकान होती है, और एक घर और कई घर या मकानों के समूहन से बस्तियों का निर्माण होता है। तो आज हम इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे। हमारा चैप्टर है मानव बस्तियां या मानव अधिवास। तो अभी जैसा हमने समझ लिया कि मानव बस्तियां क्या है, कई घरों का समूह जो है वो मानव बस्तियां कहलाती हैं। अब इसमें हम देखते हैं कि इस प्रकार ये जो बस्तियां हैं वो किसी भी आकार या प्रकार की हो सकती हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे इसकी जो मूलभूत इकाई है बस्ती की, जो घर या मकान हमने बात की, ये भी कई प्रकार और आकार की हो सकती है। मतलब कि एक घर या मकान जो है वो घास की झोपड़ी से लेकर एक बड़े महल तक हो सकता है। तो जैसे एक घर या मकान कई प्रकार के हो सकते हैं, ठीक उसी प्रकार मानव बस्तियां भी जो हैं वो कई आकार या प्रकार की हो सकती हैं। अगर आ, हम ये मानव अधिवास की बात करें तो यदि स्थायित्व के आधार पर देखें तो एक स्थायी बस्ती हो सकती है और दूसरी अस्थायी बस्ती हो सकती है।
बच्चों, प्राचीन काल से ही हमने बात की है कि पहले मनुष्य जो है वो एक घुमक्कड़ जीवन व्यतीत करता था। और घुमक्कड़ जीवन क्यों व्यतीत करता था? क्योंकि तब उसकी आजीविका का जो साधन था वो आखेट मतलब शिकार करना, संग्रहण करना या पशुचारण करना। तो इन सभी के लिए वो एक घुमंतु जीवन जो है वो व्यतीत करता था, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक। लेकिन जब से आ, उसने आ, हम कहें कि हम धीरे-धीरे क्रमशः विकास की हर अवस्था को, हर दशा को पार करते गए, तो इन जो प्राथमिक क्रियाएं तो हालांकि कृषि और पशुपालन भी है, लेकिन जब हम प्राथमिक क्रियाओं के रूप में आखेट, संग्रहण या पशुचारण करते थे, उसके बाद जब हमने पशुपालन करना सीखा और पशुपालन के बाद फिर कृषि कार्य करना हमने प्रारंभ किया, मतलब हम विकास की गति में आगे बढ़ते जा रहे थे। तो जैसे ही हमने पशुपालन या कृषि कार्य करना प्रारंभ किया तो मनुष्य को ये आवश्यकता महसूस हुई कि उसे एक ग्रुप या समूह में रहना चाहिए और इसके साथ ही साथ उसे ये भी महसूस होने लगा कि मुझे एक स्थायी जीवन जो है या स्थायी घर या आवास की आवश्यकता है। तो जब उसे स्थायी घर या आवास की आवश्यकता महसूस हुई तो वो अपने पशुपालन के कार्य के साथ या कृषि जैसा कार्य जो उसने प्रारंभ करना सीखा, उसके बाद वो एक जगह स्थायी रूप से रहना प्रारंभ किया। तो इसमें हम देखते हैं कि जब वो घुमंतु जीवन या हम आ, कहें कि एक स्थान से दूसरे स्थान, जब वो भोजन, आखेट या संग्रहण कार्य करता था, तब वो एक अस्थायी जीवन व्यतीत कर रहा था और हम उसके अधिवास को या आवास को एक कह सकते हैं या अस्थायी आवास था, जहाँ पर वो आखेट का कार्य करता था वहीं पर वो रहता था, एक छोटी सी झोपड़ी या तंबू के रूप में। फिर जैसे ही उसने कृषि का कार्य या पशुपालन का कार्य प्रारंभ किया तो उसने प्रारंभिक तौर पे स्थायी जीवन या स्थायी आवास बनाकर रहना प्रारंभ किया। तो जब हम अधिवास की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि ये अधिवास दो तरह के हो सकते हैं, या तो वो स्थायी हो सकता है और दूसरा वो अस्थायी हो सकता है। और इसके साथ ही साथ इसकी जो अन्य विशेषताएं हैं, इन सब के आधार पर भी हम देखें तो वो अधिवास एक ग्रामीण अधिवास हो सकता है, एक नगरीय अधिवास हो सकता है और नगरीय अधिवास में भी क्रमशः जब वो और विकसित अवस्था में पहुंचता है तो वो महानगर, सन्नगर, इस टाइप के जो अधिवास हैं उनके प्रकार या उनकी प्रकृति हमें देखने को मिलती है। तो अधिवास के कई आकार या प्रकार हो सकते हैं या मानव बस्तियां जो हैं वो कई आकार या प्रकार की हो सकती हैं। तो आइए हम आ, सबसे पहले तो ये चर्चा कर लें कि जो हमने मकान या आवास की बात की थी, तो इस मकान के निर्माण को प्रभावित करने वाले या आवास के निर्माण को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जलवायु। जलवायु में भी जैसे हम एक फैक्टर लेते हैं वर्षा या रेनफॉल का, तो उसमें हम देखते हैं कि आप ये बात गौर करेंगे कि जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है, भूमध्य रेखीय क्षेत्र मतलब जहाँ वर्षा बहुत अधिक मात्रा में होती है, तो बहुत अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में जो मकान है वो एक प्रकार से हम कहें कि मचानों में बने झोपड़ियों के रूप में होते हैं और यही मनुष्य जो है वो निवास करता है। और इसके साथ जब हम गर्म और शुष्क प्रदेशों की बात करें तो हम वहाँ पर देखेंगे कि गर्म और शुष्क प्रदेशों में जो आवास या घर हैं वो मिट्टियों के और मोटी दीवारों के बनाए जाते हैं। और कारण क्या है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा तापमान अधिक होता है, तो तापमान को कम करने के लिए गर्मी कम महसूस हो इसके लिए मिट्टी के घर बने होते हैं, या फिर वहाँ जो दीवारें होती हैं घरों की, वो दीवारों की मोटाई बहुत अधिक होती है। फिर जलवायु के फैक्टर में ही देखिए हम विविधता हमें और देखने को मिल रही है कि अगर हम ध्रुवीय प्रदेशों में टुंड्रा वाले क्षेत्रों में चले जाएं तो वहाँ जो आवास हैं वो बर्फ के मकान के रूप में देखने को मिलते हैं, जिसे इग्लू के नाम से जाना जाता है। और आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे कि इग्लू जो है वो एस्किमो के मकान को कहा जाता है। एस्किमो एक जनजाति है जो ध्रुवीय प्रदेशों में निवास करती है और उनके द्वारा जो आवास का निर्माण किया जाता है, बर्फ के जो घर बनाए जाते हैं, उन्हें हम इग्लू कहते हैं। इसके साथ ही साथ जब हम घास के मैदान में चले जाएं तो हम वहाँ पर और विविधता देखने को मिल, हमें देखने को मिलती है कि घास के मैदान में तंबुओं के रूप में घर जो है वो बनाए जाते हैं।
अब जलवायु का ही एक और फैक्टर हम देखते हैं, वायु की गति एवं दिशा। ये भी आ, मकान के निर्माण को प्रभावित करते हैं। जैसे कि जब आप ब्रिटेन में चले जाते हैं तो हम देखेंगे ब्रिटेन में जो तेज गति से चलने वाली पछुआ हवाएँ हैं, पछुआ हवाएँ जो हवाएँ पश्चिम दिशा की तरफ से आती हैं और तीव्र गति से चलती हैं, तो इन तेज गति से चलने वाली पछुआ हवाओं से बचने के लिए वहाँ मकानों के जो मुख्य हैं या हम कहें कि मकानों के जो उनके मुख्य द्वार होते हैं वो पूर्व या दक्षिण पूर्व दिशा की तरफ बनाए जाते हैं, जिससे इन पछुआ हवाओं का प्रभाव कम झेलना पड़े। इसके बाद हम देखेंगे कि जो कम वर्षा वाले भाग हैं, कम वर्षा वाले भाग में तो घरों की जो छत होती है वो सपाट और चौरस होती है, लेकिन जो अधिक वर्षा वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर हम देखेंगे ढालू वाले छत जो हैं वो बनाए जाते हैं, और कारण ये है कि वहाँ पर वर्षा का जल जो है उस छत में इकट्ठा ना होने पाए। अब इनके इसके साथ ही साथ हम देखते हैं जलवायु तो एक महत्वपूर्ण फैक्टर था, और इसके बाद जो संसाधन की उपलब्धता है, मतलब कोई भी क्षेत्र जिस क्षेत्र में आवास का निर्माण किया जा रहा है वहाँ पर संसाधन की उपलब्धता भी आवा, आवास या मकान के निर्माण को प्रभावित करती है। वो कैसे? वो हम ऐसे देखते हैं जैसे जो पर्वतीय भाग होते हैं, पर्वतीय भागों में जो घर बनाए जाते हैं उनमें अधिकतर वहाँ पर जो मिलने वाला संसाधन है चट्टान या पत्थरें, तो पत्थरों का उपयोग किया जाता है। और जो वन आच्छादित क्षेत्र होते हैं, पूरे वन से ढकी हुई भूमियाँ होती हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा वन का क्षेत्रफल मिलता है, तो वहाँ पर आवास या घर बनाने के लिए बांस, लकड़ी का या फिर जो झाड़ियाँ हैं उनका प्रयोग किया जाता है। वहीं हम देखेंगे जो जापान है, तो जापान जैसे जो भूकंप प्रभावित देश होते हैं, तो चूंकि बार-बार यहाँ पर भूकंप की तीव्रता भूकंप की तीव्रता बहुत अधिक होती है और साथ ही फ्रीक्वेंसी भी, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर भूकंप की मार जो है, आपदा की मार जो है वो इन देशों को झेलनी पड़ती है, जिसके कारण इन देशों में जो मकान बनाए जाते हैं वो लकड़ी या हल्की वस्तुओं से बनाए जाते हैं, ताकि एक बार जब इस आपदा के कारण ये नुकसान हो तो फिर से वो बहुत जल्दी से उसे स्टेबल कर पाएँ। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि संसाधनों की उपलब्धता भी आवास या मकान के निर्माण को प्रभावित करती है। इसके बाद तीसरा फैक्टर जो है वो धरातलीय उच्चावच है।
धरातली उच्चावच, जैसे हम पर्वतीय ढालों पर चले जाएं तो पर्वतीय ढालों पर तो कई स्तर पर मकानों का निर्माण देखने को मिलता है। जैसे जो निचले ढाल होते हैं तो निचले ढालों की तरफ दीवार जो है वो अधिक ऊंची रखी जाती है और पीछे की जो ऊंचाई है, जहाँ पर ढाल जो है वो अपेक्षाकृत ऊंचा होता है या कम होता है, वहाँ पर ऊंचाई कम रखी जाती है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे जो दलदली क्षेत्र होते हैं तो दलदली क्षेत्र में जो आ, मकान बनाए जाते हैं उनकी नींव या आधार जो है वो बहुत मजबूत और पक्का बनाया जाता है ताकि वहाँ पर मकान के ढहने की संभावना बहुत कम हो, उसकी नींव के कमज़ोर पड़ने की संभावना जो है वो बहुत कम हो। इसके साथ ही सुरक्षा और गोपनीयता भी जो है वो आ, हम देखेंगे एक महत्वपूर्ण फैक्टर है। जैसे आ, आप घर बना रहे हैं तो अभी हमने कहा ना भाई खुद की सुरक्षा, आराम और इसके साथ ही साथ अपने संपत्ति की सुरक्षा के लिए भी जो है वो आवास की हमें आवश्यकता होती है। तो इसी में एक इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल हम देखते हैं जो मसाई जनजाति होती है। मसाई जनजाति अपनी सुरक्षा के कारणों का ध्यान रखते हुए ही या सुरक्षा का ध्यान रखकर ही ये क्रॉल का निर्माण करती है। ये अपने आप को जो जंगली जानवर होते हैं उनकी आ, उनसे सुरक्षा पाने के लिए ये इस प्रकार के क्रॉल का निर्माण करते हैं और ये आप आ, पिक्चर में बहुत अच्छी तरह से देख भी पा रहे होंगे। तो ये हो गया मकान के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक। बच्चों, अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो हमने कहा था अधिवास स्थायी भी हो सकते हैं, अस्थायी भी हो सकते हैं। आ, इनमें कार्य और इनकी प्रकृति के आधार पर भी जो विशेषताएं मिलती हैं, जैसे कोई अधिवास ग्रामीण अधिवास हो सकता है, कोई कस्बे के रूप में हो सकता है, कोई नगरीय अधिवास हो सकता है, कोई महानगर हो सकता है। तो सबसे पहले ग्रामीण और नगरीय अधिवास इसके दो प्रमुख वर्गीकरण हैं अधिवास के। तो हम पहले चर्चा कर लेते हैं ग्रामीण अधिवास पर। ग्रामीण अधिवास की हम विशेषताएं देख लें। जैसे हम कहीं पर जा रहे हैं तो क्या पहचान होगी या हम कैसे पहचानेंगे कि कोई अधिवास या घरों का जो समूह है, कोई जो बस्ती है, वो ग्रामीण है या नगरीय है। तो हम ग्रामीण बस्ती की विशेषताओं पर बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो ग्रामीण बस्तियों में जो कार्य किए जाते हैं या वहाँ के लोगों के द्वारा, रहने वाले लोगों के द्वारा जो कार्य किए जाते हैं वो प्रमुख रूप से प्राथमिक कार्य किए जाते हैं। मतलब जमीन से जुड़े हुए कार्य जो हैं वो वहाँ के रहने वाले लोग करते हैं। जैसे कि प्राथमिक क्रिया में हमें पता है खनन का कार्य हो गया, या पशुपालन हो गया, कृषि हो गया, मछली पालन हो गया, इस प्रकार के जो कार्य हैं, प्राथमिक कार्य, ये ग्रामीण अधिवास के लोगों के द्वारा किए जाते हैं। और इन सब के अलावा भी हम देखेंगे कि जो लोहार है, बढ़ई है, कुम्हार, नाई, इस प्रकार के जो कार्य करने वाले लोग भी बहुत अधिक मात्रा में या बहुत अधिक जनसंख्या इनके हमें देखने को मिलती है। ये जो कृषि प्रधान अधिवास की हम बात कर रहे हैं या ग्रामीण अधिवास जो हैं, इनकी मुख्य बसाहट से हटकर कुछ घरों के समूह होते हैं जिन्हें यहाँ पर पुरवा, टोला, पारा इस प्रकार के नामों से जाना जाता है। और इन्हें छत्तीसगढ़ में भी कुछ प्रचलित नाम दिए गए हैं, जैसे कि पारा है, डीह, मजरा, इस प्रकार के नामों से यहाँ पर छत्तीसगढ़ में ये जो हिस्से हैं या ये इकाइयाँ जो हैं वो प्रचलित हैं। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इस अधिवास में जनसंख्या का आकार भी हमें अपेक्षाकृत छोटा मिलता है और साथ ही साथ घनत्व भी जो है वो यहाँ पर हमें आ, कम मिलता है। मतलब जनसंख्या बहुत ज़्यादा सटी सटी घनी हुई जनसंख्या नहीं मिलती, हमें वहाँ पर पर्याप्त जगह होती है और वहाँ पर अपेक्षाकृत चूँकि कम जनसंख्या होती है तो वो फैल कर निवास करते हैं, पर्याप्त स्पेस होता है वहाँ जनसंख्या की निवास करने के लिए, इसलिए हमें यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व भी कम मिलता है। अब हम देखते हैं कि आ, प्रकार की हम बात करेंगे कि ग्रामीण बस्तियों के प्रकार कौन-कौन से हैं। तो इससे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो प्रकार हैं वो किन तत्वों से, ये किन फैक्टर से प्रभावित होते हैं। तो आ, इसमें मुख्य रूप से जो भौतिक और सामाजिक कारक है, भौतिक और सामाजिक कारक में मतलब भौतिक कारक की जैसे हम बात कर लें तो पानी की उपलब्धता है, वहाँ पर जलवायु है, और धरातली उच्चावच है, इस टाइप के जो फैक्टर्स हैं वो ग्रामीण अधिवास के प्रकार को प्रभावित करते हैं। इसके साथ ही साथ सामाजिक और सांस्कृतिक कारक भी होते हैं जो इनके प्रकारों को प्रभावित करते हैं। आ, उसमें जैसे सामाजिक संरचना होगी, वहाँ पर मिलने वाली जाति या धर्म का भी जो प्रभाव है वो उस अधिवास पर देखने को मिलता है। और इसके साथ ही तीसरा फैक्टर जो है वो सुरक्षा है, मतलब सुरक्षा संबंधित कारण भी जो है वो वहाँ पर अधिवास के या ग्रामीण अधिवास के प्रकार को मुख्य रूप से प्रभावित करते हैं। तो आइए अब हम बात कर लेते हैं ग्रामीण अधिवास के विभिन्न प्रकारों पर। बच्चों, अब हम ग्रामीण बस्तियों के या ग्रामीण अधिवासों के प्रकार की बात कर लें कि प्रकार किस आधार पर हम कहेंगे। यहाँ पर जो मिलने वाले मकान या घर होते हैं वो किस प्रकार के समूह में या उनका आकार प्रतिरूप जो है वो किस प्रकार से मिलता है।
तो मुख्य रूप से हम देखेंगे ग्रामीण बस्तियों के चार प्रकार हैं। पहला सघन या क्लस्टर्ड अधिवास जिसे हम कहते हैं। दूसरा विखंडित या सेमी क्लस्टर्ड अधिवास या सेटलमेंट। तीसरा पल्ली पूर्वा इस नाम से जाना जाता है। और चौथा है आपका बिखरे या प्रकीर्ण अधिवास। तो इन चारों अधिवासों के प्रकार पर या ग्रामीण अधिवासों के प्रकार पर हम बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं सघन अधिवास या सघन बस्तियां या क्लस्टर्ड सेटलमेंट। तो ये जो बस्तियां होती हैं इस प्रकार की, आप इस पिक्चर के माध्यम से देख ही पा रहे होंगे। यहाँ पर घर जो है वो बहुत घने बसे होते हैं, मतलब सटी सटी बस्तियां हमें देखने को मिलती है या उन बस्तियों में सटे हुए घर जो हैं आपस में संलग्न घर देखने को मिलते हैं। यहाँ का जो कार्यकारी स्थल होता है, जैसे कि हम खेत खलिहान की बात कर लें या चारागाह की बात कर लें, ये इन आवासीय स्थानों से या आवासीय बस्तियों से थोड़े दूर में स्थित होते हैं। ये चारागाह या खेत जो हैं वो यहाँ पर मिलने वाली बस्तियों से लगे हुए या सटे हुए नहीं होते, ये थोड़ी दूर पर स्थित होते हैं। और इसके साथ ही इसकी एक और विशेषता हम देखेंगे कि किसी एक केंद्रीय स्थल पर ही ये जो बस्तियां होती हैं ये केंद्रित होते हैं, मतलब जितने भी अधिवास या मकानों के घरों के समूह जो होते हैं वो एक केंद्र स्थल की तरफ, एक केंद्र की तरफ ही सटे हुए रूप में हमें देखने को मिलते हैं। अब ये क्यों ऐसे हमें देखने को मिलेंगे? क्योंकि जैसे उपजाऊ भूमि है, हाँ, कहीं पर भी हमें उपजाऊ भूमि देखने को मिलेगी तो उस भूमि के अधिकतम उपयोग के लिए अधिक से अधिक जनसंख्या जो है वो उसी क्षेत्र में निवास करना चाहेगी। या फिर हम जैसे राजस्थान के शुष्क क्षेत्र में बात कर लें, उस शुष्क प्रदेश में यदि कोई एक जल का स्रोत मिल जाए तो सभी जो जनसंख्या या अधिक से अधिक जनसंख्या उस जल सोर्स के पास, उस जल के स्रोत के पास ही आसपास ही निवास करना चाहेगी। तो एक सघन बसाहट इस प्रकार के क्षेत्र में हमें देखने को मिलती है। अब हम भारत में बात कर लें कि हमारे भारत में इस प्रकार से कहाँ कहाँ पर इस प्रकार की सघन ग्रामीण बस्तियां देखने को मिलती हैं। तो जैसा हमने उपजाऊ भूमि की बात की थी तो सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र का जो उपजाऊ मैदान है, इसके साथ ही साथ ओडिशा का तट, कर्नाटक का मैदानी क्षेत्र, असम, त्रिपुरा का जो निचला क्षेत्र है और इसके साथ ही शिवालिक घाटी में भी हमें इस प्रकार की सघन ग्रामीण बस्तियां देखने को मिलती हैं। और इन सभी क्षेत्रों के अलावा जैसे हमने कहा था ना कि भाई बात की राजस्थान के शुष्क क्षेत्र में यदि कोई जल का स्रोत मिल जाए या कोई खनिज के भंडार कहीं पर मिल जाए तो उस खनन क्षेत्र के आसपास या उस जल स्रोत के आसपास जो बस्तियां हैं वो बस जाती हैं, घर जो है वो सघन रूप में वहाँ पर हमें सघन बसाहट के रूप में देखने को मिलते हैं। तो राजस्थान में भी जो उपलब्ध प्राकृतिक संसाधन है उस क्षेत्र के आसपास इस प्रकार की जो बस्तियाँ हैं, सघन बस्तियाँ हमें देखने को मिलती हैं। दूसरा है आपका सेमी क्लस्टर्ड या विखंडित बस्तियाँ जिन्हें हम कहते हैं। तो इन बस्तियों की ये विशेषता होती है कि ये सघन बस्तियों की तरह नहीं होते, उनसे इसमें जो घर हैं या घरों के समूह जो होते हैं, मकानों के जो समूह होते हैं, ये सघन बस्तियों की अपेक्षा थोड़े दूर-दूर स्थित होते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि इन बस्तियों की उत्पत्ति या प्रादुर्भाव का कारण ही इन सघन बस्तियों का विखंडन कह सकते हैं। हम नाम से भी इस आ, हमने देखा कि विखंडित बस्तियां इसका नाम भी हम कह रहे हैं। तो जो सघन बस्तियां होती हैं वो विखंडित हो जाने से आ, ऐसा अधिकतर ये सामाजिक जो हम कहें भेदभाव होता है, या फिर अक्सर ये देखा जाता है कि किसी सघन बस्तियों में वहाँ पर उस केंद्र स्थल में बहुत ज़्यादा सघन बसाहट हो जाती है, तो लोग थोड़ा कंफर्टेबल रहने के लिए या आवास की समस्या, भूमि की समस्या उत्पन्न होने के कारण उस मुख्य बस्ती से दूर हटकर जो है वो अपने घरों का निर्माण करते हैं। और इसके साथ ही साथ एक और मुख्य कारण है, जैसे गांव का जो मुख्य जमींदार होता है उसके कारण एक हम कहें कि सामाजिक दूरी जो है, जिसके कारण मुख्य तबके के जो लोग होते हैं ग्रामीण बस्तियों के, वो उस बस्ती के केंद्र की तरफ रहते हैं और जो निचले तब, तबके के या जो श्रमिक वर्ग के लोग होते हैं वो उस मुख्य बस्ती से हटकर कुछ दूर जाकर निवास करने लगते हैं। तो इस प्रकार से एक मुख्य बस्ती का अलगाव हो जाता है, चाहे वो सामाजिक भी हो सकता है, कोई मजबूरी हो सकती है या अन्य फैक्टर भी इसके पीछे हो सकते हैं, जिसके कारण एक मुख्य बस्ती का अलगाव हो जाता है और वो टूटकर छोटी-छोटी बस्तियों में बिखर जाती है, जिसे हम विखंडित बस्तियों विखंडित बस्तियां कहते हैं। अब हम देखें कि हमारे भारत में ये बस्तियां कहाँ-कहाँ पर मिलती हैं। तो हम बात कर लें मणिपुर के नदियों के तटीय किनारे पर या नदियों के सहारे सहारे इस प्रकार की बस्तियां मिलती हैं। इसके साथ ही साथ मध्य प्रदेश का जो मंडला और बालाघाट है, और हम छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में चले जाएं तो यहाँ पर भी हमें इस प्रकार की बस्तियाँ मिलती हैं। और साथ ही साथ गुजरात का जो मैदानी क्षेत्र है वहाँ भी इस प्रकार की विखंडित बस्तियाँ मिलती हैं। तीसरा है ग्रामीण बस्तियों का प्रकार जो उसे हम पल्ली या पुरवा कहते हैं।
ये आ, पल्ली या जो पुरवा की जब हम बात करते हैं तो हम देखेंगे कि कई छोटी इकाइयों में बिखरी हुई बस्तियों के रूप में देखने को मिलती है। इनका जो स्थानीय नाम है या कई जगहों पर इन्हें स्थानीय नाम पल्ली, पुरवा, ढोला, टोला, ढानी इस प्रकार के नामों से पुकारा जाता है। और इस प्रकार के जो आवास होते हैं इनके बीचों बीच में खेत या चारागाह होता है और उसके आसपास जो है वो आवासों का निर्माण किया जाता है। इस प्रकार के आवास हमें पश्चिम बंगाल में और साथ ही साथ पूर्वी जो उत्तर प्रदेश है और तटीय मैदान, यहाँ पर हमें भारत में इस प्रकार की बस्तियाँ देखने को मिलती हैं। अब चौथा ग्रामीण बस्ती का प्रकार है बिखरे या प्रकीर्ण अधिवास, या हम इन्हें एकांकी बस्तियों के नाम से भी जानते हैं। इन बस्तियों में हम देखेंगे कि जहाँ पर क्लस्टर्ड या हमने जो सेमी क्लस्टर्ड की बात की तो घने रूप में और थोड़े दूर दूर जो है वो घरों के समूह होते हैं। लेकिन जब हम प्रकीर्ण या बिखरे हुए अधिवास की बात करते हैं तो नाम से ही पता चल रहा है बिखरा हुआ रूप हमें इन घरों के समूह का देखने को मिलता है। या एकांकी बस्तियाँ कह रहे हैं तो हमें दूर दूर पर कहीं पर दो चार घर मिलेंगे, उससे और थोड़ी दूर पर जाएंगे तो कोई एक आध घर मिलेगा, फिर थोड़ी दूर पर फिर दो तीन घर मिल जाएंगे। इस प्रकार से इस प्रकार के अधिवास में जो बस्तियाँ या घरों के जो समूह होते हैं वो बहुत दूर दूर और बिखरे हुए रूप में देखने को मिलते हैं। और इसके साथ ही साथ घरों का जो समूह होता है वो भी बहुत छोटा होता है। और इन घरों के समूह में आ, कोई दो से लगभग साठ घर तक की संख्या जो है वो मिल सकती है। अब हम देखते हैं कि भारत में कहाँ कहाँ पर इस प्रकार के अधिवास मिलते हैं। तो छोटा नागपुर का पठार है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, जो निचले पहाड़ी क्षेत्र हैं या पहाड़ी ढलानों पर हमें इस प्रकार के अधिवास जो हैं वो मिलते हैं। पहाड़ी क्षेत्र जो होता है ढलान, उन पहाड़ी ढलानों पर कहाँ जहाँ कहीं भी समतल प्रकार की भूमि मिलती है तो वहाँ पर लोग अपना घर बना लेते हैं। तो इस प्रकार से ये प्रकीर्ण या बिखरे हुए अधिवास जो हैं ये पूरे भारत में हमें इन क्षेत्रों में मिलते हैं। बच्चों, ये तो हो गए ग्रामीण अधिवासों के प्रकार। अब ये जो प्रकार हमें मिलते हैं ग्रामीण अधिवासों के, ये कुछ पैटर्न में मिलते हैं। मतलब हमें मालूम है कि कोई भी बस्ती जो विकसित होती है, चाहे वो ग्रामीण हो या वो नगरीय बस्ती हो, तो उसके कुछ प्रतिरूप जो हैं, कोई आ, आ, आकार जो है वो देखने को मिलता है। तो इन प्रतिरूपों पर हम चर्चा कर लेते हैं कि कौन-कौन से प्रतिरूप ग्रामीण अधिवासों के मिलते हैं।
तो कुछ मुख्य रूप से रेखीय है, लीनियर पैटर्न, फिर आयताकार या रेक्टेंगुलर पैटर्न, वर्गाकार स्क्वायर पैटर्न, वृत्ताकार सर्कुलर पैटर्न और फिर अरीय या रेडियल पैटर्न। ये मुख्य पैटर्न या प्रतिरूप हैं जिनमें हमें अधिवास, चाहे वो ग्रामीण हो या नगरीय, इन अधिवासों के प्रतिरूप देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लें रेखीय प्रतिरूप या लीनियर पैटर्न। तो ये जो पैटर्न है ये आपको किसी एक नदी के सहारे सहारे या कोई एक मुख्य मार्ग, सड़क मार्ग के सहारे जो है वो देखने को मिलता है इस प्रकार का प्रतिरूप। मतलब जब कोई नदी होती है, कोई जल का सोर्स है, तो उस नदी के किनारे किनारे उस नदियों के तट के सहारे सहारे जो घर हैं या अधिवास जो है वो बना लिए जाते हैं। तो एक रेखा के रूप में ये पैटर्न जो है वो देखने को मिलता है। और नदी की जगह कोई सड़क भी, कोई मुख्य मार्ग यदि कहीं से गुजरती है तो उस मुख्य मार्ग के सहारे भी जो है वो कुछ अधिवास जो है वो विकसित हो जाते हैं। तो इस प्रकार से रेखीय प्रतिरूप का निर्माण होता है। दूसरा जो है वो आयताकार प्रतिरूप है या रेक्टेंगुलर पैटर्न जिसे हम कहते हैं। ये इस प्रकार का जो प्रतिरूप है वो मुख्य रूप से यदि हम देखें तो किसी कृषि जोत के चारों ओर कोई एक रेक्टेंगुलर पैटर्न में आपको कोई एक खेत, कृषि जोत का आकार मिल सकता है, या ऐसा पैटर्न हो सकता है कि यहाँ पर मुख्य रूप से दो मार्ग जा रहे हैं और वो एक दूसरे को काट रहे हैं रेक्टेंगुलर पैटर्न में, तो वहाँ पर भी हमें इस प्रकार के जो अधिवास के प्रतिरूप हैं वो विकसित देखने को मिलते हैं। और ये प्रतिरूप हमें महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश के जो पर्वतीय क्षेत्र हैं वहाँ पर प्रमुखता से मिलते हैं। तीसरा जो आपका पैटर्न या प्रतिरूप है वो वर्गाकार या स्क्वायर पैटर्न हम जिसे कहते हैं, और ये प्रतिरूप आपको उन क्षेत्रों में देखने को मिलेगा जहाँ पर कई सड़क मार्ग जो हैं वो एक दूसरे को स्क्वायर पैटर्न में काटते हैं या वर्गाकार प्रतिरूप में काटते हैं, या नदियाँ भी जो हैं वो एक दूसरे को के सहारे यदि गुजर रही हैं और चाहे वो पगडंडियाँ हो सकती हैं, जब वो दो पैरेलल पगडंडियाँ या सड़क जो है वो एक दूसरे के समानांतर होकर गुजरते हैं, उन्हें वर्गाकार प्रतिरूप का निर्माण करते हैं। फिर है वृत्ताकार प्रतिरूप। तो वृत्ताकार या सर्कुलर पैटर्न का या इस पैटर्न के अधिवास का निर्माण किसी जलाशय या तालाब के किनारे जो है वो देखने को मिलता है। हाँ, कोई भी जलाशय जैसे हम तालाब या आ, हम बात कर रहे हैं कोई झील हो गया, तो इस प्रकार का जो प्रतिरूप है वो उस झील के चारों ओर, चूँकि वो एक लगभग वृत्ताकार होता है और उसके चारों ओर जो है वो अधिवास विकसित हो जाते हैं उस जलाशय के चारों ओर, तो हमें इस प्रकार के अधिवास का प्रतिरूप देखने को मिलता है। और ये हमें भारत के मालवा में, पंजाब में और गुजरात में अधिक विकसित रूप में देखने को मिलता है। फिर अगला है अरीय प्रतिरूप या रेडियल पैटर्न।
रेडियल पैटर्न का विकास तब होता है जब आ, किसी एक मुख्य गांव से बहुत सारी सड़कें अलग-अलग मार्गों की तरफ जाती हैं, या हम ये कहें कि अलग-अलग जो मार्ग हैं, अलग-अलग दिशाओं से जो विभिन्न मार्ग जो हैं वो किसी एक गांव के केंद्र की तरफ होकर जाते हैं। तो इस प्रकार के प्रतिरूप का निर्माण होता है जो हमें भारत में राजस्थान और उत्तर प्रदेश में प्रमुखता से देखने को मिलता है। बच्चों, ये हमने देखा प्रकार और प्रतिरूप। अब हम बात करते हैं ग्रामीण अधिवास के आ, को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक। तो आ, हमने ये पहले भी चर्चा कर ली है कि जो ग्रामीण अधिवास के प्रकार हैं उनको प्रभावित करने के लिए मुख्य रूप से कौन-कौन से कारक होते हैं, या हम मकान के निर्माण से संबंधित जो उनको प्रभावित करने वाले कारकों की बात की थी, तो लगभग वही फैक्टर्स जो हैं वो आपके ग्रामीण अधिवास को प्रभावित करने वाले कारक भी होंगे। फिर हम बात कर लें चाहे जलवायु की, जलवायु के अंतर्गत हम वर्षा को देख लें, तापमान को देख लें, उसके बाद जो प्राकृतिक कारक यदि हम कह रहे हैं तो प्राकृतिक कारक के अंतर्गत हम जलवायु, जलवायु के साथ साथ धरातली उच्चावच, वहाँ पर मिट्टी, तो मिट्टी का उपजाऊपन जितना अधिक होगा वहाँ पर हमें अधिक सघन बस्तियाँ देखने को मिलेंगी। जलाशय, जल की आपूर्ति, जल की आपूर्ति तो हमें हर चीज़ के लिए आवश्यकता होती है, चाहे वो नहाने के लिए हो, खाने के लिए हो, विकास की हर दशा के लिए, मतलब चाहे हम सिंचाई के लिए बात कर लें, औद्योगिकरण के बात के लिए बात कर लें, तो इन सब के लिए हमको जल की आवश्यकता होती ही है। तो जहाँ पर जल की आपूर्ति बहुत अच्छी मात्रा में है, साथ ही साथ जब हम धरातली उच्चावच की बात कर रहे हैं तो एक समतल भूभाग जो है वो भी लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। जलवायु, अनुकूल जलवायु रहने के लिए जो मनुष्य के अनु मनुष्य के रहने के अनुकूल जो जलवायु होती है वो भी लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। तो ये प्राकृतिक कारक हो गए जो ग्रामीण अधिवास को प्रभावित करते हैं। इसके साथ ही साथ सामाजिक और कुछ सांस्कृतिक कारक जो हैं जो इस अधिवास के प्रकार और प्रतिरूप दोनों को प्रभावित करते हैं। जैसे अभी हमने कहा था बिखरे या क्लस्टर, सेमी क्लस्टर जो हमने बात की थी अधिवास के प्रकार में, जिसमें हमने देखा था जैसे गांव का कोई एक जमींदार या मुख्य वर्ग के जो व्यक्ति होते हैं वो उस गांव के केंद्र में निवास करते हैं और जो निचले तबके के या श्रमिक वर्ग का या मजदूर वर्ग के जो व्यक्ति होते हैं या उनका जो परिवार है वो उस मुख्य बस्ती के केंद्र से थोड़े दूर स्थापित हो जाते हैं या थोड़े दूर में अपना अपने घर जो है वो बना लेते हैं। तो इस प्रकार से कुछ जो सामाजिक कारक और कुछ सांस्कृतिक कारक, इसके साथ ही साथ जाति और धर्म भी इनके प्रकार को प्रभावित करता है। मतलब कहीं पर कुछ मुख्य जाति के लोग होते हैं, उच्च जाति के लोग, तो वो उस बस्ती के केंद्र में निवास करेंगे और कुछ निचली जाति के या निचले तबके के लोग जो हैं वो उस मुख्य बस्ती से थोड़ी दूर में रहने लगते हैं। तो इस प्रकार से जाति, धर्म और अन्य जो सामाजिक सांस्कृतिक कारक होते हैं, ये भी ग्रामीण अधिवास के प्रतिरूप और प्रकार दोनों को ही प्रभावित करते हैं। तीसरा जो प्रमुख कारक है वो सुरक्षात्मक कारण है या सुरक्षात्मक कारक जो है ये मुख्य रूप से ग्रामीण अधिवास के निर्माण को प्रभावित करता है। जैसे हम भारत के ही उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती क्षेत्र में चले जाएं तो हम देखते आ रहे हैं प्राचीन समय से ही वहाँ पर जो है वो बाहरी लोगों का आक्रमण होता रहा है और इसके साथ ही साथ देश के अंदर भी जो अन्य बहुत सारे राज्य या रियासत के बीच में जो मुठभेड़ या मतभेद हुआ करते थे, इन सब के कारण जो सुरक्षात्मक दृष्टिकोण है ये लोगों के ऊपर जो है वो अधिक हावी होता था और इसी कारण से ये सुरक्षात्मक कारण भी जो है वो अधिवास या हम कहें ग्रामीण अधिवास हो या फिर नगरीय अधिवास में भी ये प्रमुख रूप से उत्तरदायी कारक होता है। लेकिन जब हम ग्रामीण अधिवास की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं इसके लिए सुरक्षात्मक कारण भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, जिसके कारण लोग सघन बसे हुए रूप में या एक समूह में जो है वो निवास करना चाहते हैं। तो बच्चों, ये हमने देखा ग्रामीण अधिवास क्या है, बस्तियां किसे कहते हैं, बस्तियों के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं और उसमें हमने ग्रामीण अधिवास और इसके प्रकार, प्रतिरूप और प्रभावित करने वाले कारकों पर चर्चा की। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि सबसे पहले तो बस्तियां क्या होती हैं या बस्तियों की प्रमुख इकाई क्या है, ग्रामीण अधिवास किसे कहते हैं, ग्रामीण अधिवास अधिवास की विशेषताएं, तो इस पे हमने चर्चा की थी ना कि इसमें जो यहाँ पर रहने वाले लोग हैं वो प्राथमिक कार्यों में संलग्न होते हैं। साथ ही साथ हमने देखा था कि यहाँ पर कुछ हमें सार्वजनिक रूप में, जैसे सार्वजनिक तालाब है, सार्वजनिक कुएं हैं, पंचायत है, इस प्रकार का जो डिपार्टमेंट हम कहें या विभाग जो है वो देखने को मिलता है। और इसके साथ ही साथ हम इस प्रकार की जो सुविधाएं हैं वो हमें यहाँ देखने को मिलती हैं। और यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व तो कम होता ही है और आकार भी हमें छोटा देखने को मिलता है। और कुछ जो मूलभूत सुविधाएं होती हैं जैसे कि मनोरंजन के साधन हो गए या यातायात और परिवहन के साधन या सीवरेज वाली जो व्यवस्था है, ये यहाँ पर महत्वपूर्ण समस्या के रूप में भी देखने को मिलता है। तो ये कुछ ग्रामीण अधिवास की विशेषताओं पर भी हमने चर्चा की थी, ये भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। और साथ ही साथ इसके प्रकारों पर एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के रूप में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि ग्रामीण अधिवास के प्रकार क्या है या ग्रामीण ग्रामीण अधिवास के प्रतिरूप कौन-कौन से होते हैं। तो इस पर भी आपको विस्तार से बताना होगा और चित्र के साथ इस उत्तर को आपको प्रेजेंट करना होगा, चाहे वो अधिवास के प्रकार हो या अधिवा ग्रामीण अधिवास के प्रतिरूप। साथ ही आपसे ये पूछा जा सकता है कि सघन अधिवास भारत के किस क्षेत्र में देखने को मिलते हैं, छोटे प्रश्न के रूप में, या किसी भी प्रतिरूप के बारे में, जैसे कि आयताकार प्रतिरूप भारत के किस क्षेत्र में मिलता है, या अरी ग्रामीण अधिवास प्रतिरूप भारत के किस क्षेत्र में देखने को मिलता है, या टोला, ढानी, ये क्या है, तो ये भी हमने देखा था। पल्ली पुरवा के कुछ स्थानीय रूप से प्रचलित नाम थे। तो बच्चों, ये हमने बात कर ली ग्रामीण अधिवास पर। अब हम चर्चा करते हैं नगरीय अधिवास। अधिवास का दूसरा जो प्रकार है नगरीय अधिवास, इस पर हम चर्चा करते हैं। बच्चों, कोई भी अधिवास जो है वो पहले एक ग्रामीण अधिवास का रूप होता है, उसके बाद धीरे-धीरे उसमें बाजार विकसित हो जाता, होता जाता है। फिर बाजार जैसे ही विकसित होता है तो वो एक कस्बा का रूप धारण करता है। कस्बे के बाद नगर और महानगर, इस प्रकार से वो एक वृहद नगर का रूप धारण कर लेता है। तो कोई भी नगर के या नगरीय अधिवास के विकास की अलग-अलग अवस्थाएँ होती हैं। ये अवस्थाएँ कौन सी हैं? तो मुख्य रूप से छह अवस्थाओं में, मतलब उसके विकास की, उस नगर के विकास की शुरुआत से लेकर उसके अंत तक मुख्य रूप से छह अवस्थाएँ होती हैं जिसमें कोई नगरीय अधिवास विकसित होता है और अपने चरम तक पहुंचता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं पूर्व शैशवावस्था। तो इसमें हम देखते हैं नगर के विकास की इस अवस्था में आ, कुछ एक जहाँ से आ, कोई बसें ट्रांसपोर्ट के द्वारा या हम कहें कि परिवहन की सुविधा जिस मार्ग में, जिस मार्ग पर होती है, या हम कहें कोई यात्री बसें आ, कुछ नाश्ता चाय वगैरह करने के लिए किसी एक स्थान पर रुक रही हैं जहाँ पर वो सुविधा उन्हें चाय नाश्ते की सुविधा जो है वो उपलब्ध होती है, तो धीरे-धीरे वो स्थान जो है वो एक हम कह सकते हैं कुछ दुकान वहाँ पर विकसित हो जाते हैं और तब तक तो वो कुछ एक दो दुकान वहाँ पर होते हैं। उन दुकानों को संचालित करने के लिए जो लोग वहाँ पर रहते हैं उनके कुछ दो चार मकान वहाँ पर देखने को मिलते हैं और साथ ही कुछ एक दो मार्ग ही उस स्थान से होकर गुजरते हैं। तो ये उस नगर की पूर्व शैशवावस्था हम कह सकते हैं कि बिल्कुल बचपन वाली अवस्था होती है उस नगर के विकास की। उसके बाद दूसरी अवस्था आती है शैशवावस्था की, मतलब कि वो जो स्थान होता है वो एक केंद्रीय भाग जो है वो व्यापारिक रूप में विकसित होने लगता है और कुछ दो चार दुकान से वहाँ पर अब पंद्रह बीस जो दुकान है वो विकसित हो जाते हैं और उन दुकानों को संचालित करने वाले वहाँ पर कुछ मकान विकसित हो जाते हैं। फिर चूँकि हम कह रहे हैं कि यात्रियों की, को सुविधा प्रदान करने के लिए या जो परिवहन से संबंधित जो मार्ग वहाँ पर से गुजर रहे हैं उन्हें और अधिक सुविधा देने के लिए उनसे संबंधित जो है कुछ एक आध दो होटल वहाँ पर खुल जाएंगे। ऐसे करके वो जो केंद्र है वो विकसित होता जाता है एक व्यापारिक केंद्र के रूप में और वहाँ पर रहने योग्य या हम कहें कि बहुत सारे लोगों के अधिवास भी विकसित होने लगते हैं, मकान बनने लगते हैं। तीसरी अवस्था होती है किशोरावस्था की। किशोरावस्था में हम देखेंगे नगर की जो सड़कें हैं और वहाँ की जो गलियाँ हैं वो व्यापारिक केंद्र जो है वो और ज़्यादा विकसित होने लगता है और वहाँ पर आवासीय और व्यावसायिक जो क्षेत्र होते हैं उसमें और ज़्यादा प्रसार होने लगता है। अब वो धीरे-धीरे और ज़्यादा दुकानें बढ़ती जाएंगी, आवास से संबंधित जो आवश्यकता की जो चीज़ें हैं उससे रिलेटेड जो दुकान हैं वो वहाँ पर बढ़ते जाएंगे या व्यावसायिक क्षेत्र का वहाँ पर विस्तार होता जाएगा। और साथ ही उस केंद्र में जनसंख्या के बढ़ने से जनसंख्या का जो फैलाव है या जो प्रसार है वो उस केंद्र से बाहर की तरफ होता जाता है। फिर अगला हम देखते हैं प्रौढ़ावस्था। तो नगर के विकास की इस अवस्था में नगर के जो आवासीय केंद्र होते हैं और उस आवासीय केंद्र से जो औद्योगिक और व्यापारिक केंद्र होते हैं वो स्पष्ट रूप से अलग दिखने लगते हैं। मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक अलग-अलग केंद्र बन, आ, बनता जाता है, जिसे हम कहें कि एक आवासीय केंद्र हो गया जहाँ पर रहने वाले मकान ही आपको नज़र आएंगे। व्यापारिक केंद्र मतलब वहाँ पर बहुत सारे जो दुकान हैं, कुछ छोटी-मोटी फैक्ट्रियाँ या कल कारखाने जो हैं वो विकसित होने लगते हैं, तो वो एक अलग औद्योगिक केंद्र के रूप में विकसित होने लगता है। उससे लगा हुआ जो बाजार है जहाँ पर व्यापार या विनिमय का कार्य होता है, तो एक व्यापारिक केंद्र का क्षेत्र जो है वो और अलग स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। तो आ, ये सब क्षेत्र जो हैं इनमें हमें स्पष्ट रूप से भिन्नता जो है वो देखने को मिलती है। और साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि जनसंख्या का लगातार दबाव बढ़ता जाता है और इस जनसंख्या के बढ़ते दबाव के कारण आवास वाली भूमि जो है वो कम होती जाती है और आवासीय भूमि की कमी के कारण यहाँ पर बहुमंजिला इमारतें जो हैं वो विकसित होने लगती हैं। अगली अवस्था हो, होती है इसकी अधेड़ावस्था की। मतलब आ, विकास जो है वो इस केंद्र के, इस व्यापारिक केंद्र के या इस नगर के बहुत चरम अवस्था पर पहुंच जाता है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्पष्टता जो है वो व्यापारिक, औद्योगिक और प्रशासनिक प्रशासनिक जो केंद्र के रूप में भी ये महत्वपूर्ण रूप से उभरने लगता है और इन सभी के क्षेत्रों में बहुत स्पष्ट भिन्नता जो है वो नज़र आती है। तो ये पूरी तरह से अपने नगर की जो ये अवस्था होती है विकास की चरम अवस्था को प्राप्त कर चुकी होती है और उसके बाद अगली और अंतिम अवस्था होती है इसकी वृद्धावस्था की। मतलब नगर के विकास की हम इसे अंतिम दशा कह सकते हैं, जिसमें नगर का विकास अब बंद हो जाता है, क्योंकि वो अपने विकास की चरम अवस्था को तो पहले ही वाली अवस्था में प्राप्त कर चुका होता है। तो अब संसाधन जो है वो वहाँ पर उस स्थान में समाप्त प्राय हो जाते हैं, या हम कहें कि उसका अधिकतम उपयोग कर लिया जाता है, जिसके कारण अब वहाँ पर का विकास जो है वो अवरुद्ध हो जाता है। और इस प्रकार हम कहेंगे कि हमारे भारत में यदि हम इस प्रकार के नगर की बात करें तो समरकंद है, कुस्तुनतुनिया है, मुल्तान और बुखारा कुछ इस प्रकार के ही नगरों के प्रमुख उदाहरण हैं। तो ये तो नगर के विकास की अलग-अलग अवस्थाएँ हो गई। अब हम जनसंख्या के आधार पर नगरों का वर्गीकरण या नगरों के प्रकार देखते हैं। तो इसमें सबसे जो प्रारंभिक अवस्था है या सबसे छोटा नगर का आ, आकार हम कहें, जिसे पुरवा या नगला के नाम से जानते हैं, और इस पुरवा ये पुरवा या नगला जो होता है वो नगरीय अधिवास का बहुत छोटा रूप होता है, जहाँ पर जनसंख्या लगभग 50 से 100 तक मिलती है। इससे थोड़ा बड़ा रूप जो है या दूसरे स्टेप का जो हम कहें कि दूसरा नगर नगरीय गांव कहलाता है, मतलब गांव जैसा ही होता है क्योंकि वहाँ पर जनसंख्या उतनी अधिक नहीं होती और बहुत ज़्यादा नगरीय सुविधाएँ वहाँ पर विकसित नहीं हुई होती हैं, जिसलिए इसे नगरीय गांव के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर जनसंख्या लगभग 100 से 5000 तक हमें देखने को मिलती है। तीसरा कस्बा। कस्बा जो है वो नगरीय गांव से थोड़ा बड़ा क्षेत्र होता है, जहाँ पर जनसंख्या 500 से 10,000 के बीच निवास करती है। अगला है कस्बा से बड़ा रूप नगर, और नगर की जनसंख्या 1 लाख से अधिक होती है। नगर के बाद आता है महानगर। महानगर में 10 लाख से 50 लाख तक जनसंख्या मिलती है। और फिर है वृहद नगर। तो इन वृहद नगर, वृहद नगरों की जो जनसंख्या है वो 50 लाख से भी अधिक होती है। तो बच्चों, ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा जा सकता है जनसंख्या के आधार पर नगरों के प्रकार या आ, महानगर किसे कहते हैं, या आपसे छोटे प्रश्न में पूछा जा सकता है महानगर की जनसंख्या कितनी होती है, नगर की जनसंख्या कितनी होती है। तो इस प्रकार से भी आपको इन प्रश्नों को तैयार करना है। अब ये तो हमने देखा जनसंख्या के आधार पर आ, नगरों के प्रकार। अब जिस प्रकार से ग्रामीण अधिवास को आ, कुछ फैक्टर्स या तत्व जो हैं, कारक जो हैं वो प्रभावित करते थे, उसी प्रकार से नगरीय अधिवास के विकसित होने के पीछे भी आ, कुछ महत्वपूर्ण कारक होते हैं जो उस नगर के विकास को प्रभावित करते हैं या आ, नगर की उत्पत्ति के लिए ही मुख्य रूप से उत्तरदायी होते हैं। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं पहला जलवायु।
जलवायु तो हम ये कहें कि सीधे से कोई भी मानव अधिवास, चाहे वो ग्रामीण हो या नगरीय हो, उसके विकसित होने के लिए एक अनिवार्य तत्व है, क्योंकि मनुष्य उसी स्थान पर रहना चाहता है जहाँ पर जलवायु उसके निवास के अनुकूल हो। ना तो वो बहुत ज़्यादा गर्म क्षेत्र में रहना चाहेगा, ना ही बहुत ज़्यादा ठंडे क्षेत्र में। तो हम देखते हैं कि हमारे विश्व के जितने भी विकसित नगर हैं वो आपके शीतोष्ण या उपोष्ण क्षेत्र में ही हमें अधिक देखने को मिलते हैं और वहाँ की जनसंख्या में अच्छी खासी देखने को मिलती है। जैसे इन विकसित नगरों में विश्व प्रसिद्ध विकसित नगरों की हम बात करें तो ये आपके उपोष्ण और शीतोष्ण क्षेत्रों में ही विकसित हैं, जहाँ पर ना बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडी, जिसमें मुख्य रूप से टोक्यो है, न्यूयॉर्क, शंघाई और लॉस एंजल्स, ये इस प्रकार के जलवायु के दृष्टिकोण से विकसित नगर हैं। दूसरा है आपका धरातलीय स्वरूप। हमें मालूम है कि नगर जो होते हैं वो परिवहन और उद्योग, व्यापार और वाणिज्य, इन सभी के दृष्टिकोण से एक विकसित क्षेत्र होते हैं। और हम या ये कहें कि इन नगरों में हमें इसी प्रकार के कार्य जो हैं, चाहे वो द्वितीयक हो या तृतीयक कार्य ही हमें देखने को मिलते हैं। तो चाहे हमें कोई कल कारखाना विकसित करना हो या हमें कोई उद्योग विकसित करना हो, हमें परिवहन जो है वो विकसित करना हो, तो इन सब के लिए हमें एक समतल धरातल, समतल भूमि की आवश्यकता होती है। तो धरातलीय स्वरूप भी जो है वो नगरीय अधिवास को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। मतलब हम कहें कि पर्वत या पठारी क्षेत्र की अपेक्षा जो मैदानी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर कोई नगरीय अधिवास बहुत अच्छी तरह से विकसित हो पाता है। इसके अलावा तीसरा प्रमुख फैक्टर है खनिज और शक्ति संसाधन। तो जिन क्षेत्रों में खनिज संसाधनों की उपलब्धता होती है या शक्ति संसाधन उपलब्ध होते हैं, चाहे वो लोहा हो, मैग्नीज हो, कोयला हो, बॉक्साइट हो, सोना, चांदी, इस प्रकार के किसी भी प्रकार की अगर किसी क्षेत्र में हमें खनिजों की उपलब्धता मिलती है तो उसके कारण वहाँ पर खनन कार्य विकसित होता है और खनन कार्य होने के कारण उस खनन से संबंधित जो रोजगार है वहाँ आसपास के क्षेत्र के लोगों को मिलने लगते हैं। और जब रोजगार मिल रहा है, लोग जहाँ पर काम करेंगे तो वो अपनी फैमिली के साथ ही फिर वहाँ पर रहना शुरू कर देते हैं। तो वो जो नगर है या उस खनिज के कारण या उस शक्ति संसाधन के कारण खनन नगर या खनिज नगर के रूप में विकसित हो जाता है। फिर हम चले जाएं आपके छोटा नागपुर के पठार में, चाहे हजारीबाग हो, धनबाद हो, इस प्रकार के पूरे हम कहें भारत के छोटा नागपुर के पठार के बहुत से ऐसे क्षेत्र जो हैं वो खनिज और शक्ति संसाधन के कारण ही विकसित हुए हैं।
फिर नेक्स्ट है आपका जल आपूर्ति के स्रोत। तो जल आपूर्ति जो है, जल तो जीवन है, चाहे हम घरेलू उपयोग के लिए बात करें, घरेलू उपयोग में हमारे नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, मुख्य रूप से पानी पीने के लिए और खाना बनाने के लिए, इन सब के लिए जल की आवश्यकता तो होती ही है घरेलू उपयोग के रूप में। इसके साथ ही साथ हम बोल रहे हैं कि नगर जो है वो औद्योगिक रूप में विकसित होते हैं या परिवहन के रूप में विकसित होते हैं। तो हमें औद्योगिक कार्य के लिए भी जल की आवश्यकता बहुत महत्वपूर्ण रूप से होती है और इसके साथ ही साथ परिवहन में भी इसकी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि जल परिवहन जो है वो एक सस्ता और सुगम और सुलभ परिवहन का साधन होता है। तो इस प्रकार से यदि हम प्राचीन समय से ही जाएं तो हम देखेंगे कि भारत के जितने भी नगर जो हैं प्रारंभिक अवस्था में विकसित देखने को मिलते थे, ये सारी सभ्यताएं भी जो हैं वो इन नदी घाटियों के आसपास ही विकसित हुई हैं। तो जल आपूर्ति जो है वो एक महत्वपूर्ण कारक है किसी नगर के विकास को प्रभावित करने वाला। अब, अब इसी में हम देख लेते हैं जैसे कि जो विकसित नगर हैं या चाहे वो भारत की हो या विश्व के संदर्भ में, तो कहाँ-कहाँ पर किन नदियों के किनारे ये हमें विकसित देखने को मिलते हैं। तो जैसे लंदन है, ये टेम्स की नदी के किनारे स्थित है, न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे स्थित है, मास्को मस्कवा नदी के किनारे स्थित है। इसी प्रकार से हमारे भारत में हमारे देश की राजधानी दिल्ली जो है वो यमुना नदी के किनारे स्थित है और इलाहाबाद और कानपुर जैसे जो शहर हैं वो गंगा नदी के तट पर स्थित हैं। तो इस प्रकार से जल आपूर्ति जो है वो आ, नगर के विकास को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करता है। अगला हम देखते हैं परिवहन और यातायात। तो परिवहन और यातायात तो नगर के विकास की हम इन्हें नसें कह सकते हैं, क्योंकि इन नगरों में हमें व्यापार और वाणिज्य का जो कार्य है वो प्रमुखता से देखने को मिलता है। तो चाहे वो व्यापार हो, मतलब किसी भी आ, कोई उत्पादन या जो भी वो प्रोडक्शन हो रहा है, चाहे वो खनिज के क्षेत्र में हो या कृषि से संबंधित जो उत्पादन हो रहे होंगे, कृषि जहाँ पर कच्चा माल है, है ना, उससे संबंधित जो उद्योग स्थापित हो रहे हैं, तो वो खुद की खुद के उपयोग के लिए तो उत्पादन किया नहीं जा रहा है, वो व्यापार के उद्देश्य से वो उत्पादन जो है वो किया जाता है। तो व्यापार के लिए हमें यातायात और परिवहन, मतलब उस उत्पाद को, कच्चे माल को वहाँ तक लाने के लिए और तैयार माल को, उत्पाद को हमें बाजार तक पहुँचाने के लिए यातायात और परिवहन की आवश्यकता होती है, या हम कहें कि नगर के विकास में यातायात और परिवहन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। फिर हम विश्व के या भारत के किसी भी क्षेत्र में चले जाएं तो हम देखेंगे कि जो मुख्य रूप से सड़क, रेल या वायु यातायात के दृष्टिकोण से धनी है या विकसित है, वो एक विकसित नगर के रूप में हमें देखने को मिलते हैं। फिर हम चाहे दिल्ली की बात कर लें, कोलकाता, मुंबई, ये सभी ऐसे क्षेत्र हैं जैसे बेंगलुरु है, चेन्नई है, इंदौर है, कानपुर है, ये सभी क्षेत्र यातायात और परिवहन के दृष्टिकोण से बहुत विकसित हैं और हमें एक विकसित नगर के रूप में देखने को मिलते हैं। अगला है औद्योगिकरण। तो अभी हमने खनन के संबंध में बात की थी कि जिस क्षेत्र में खनिज संसाधन या शक्ति संसाधन की उपलब्धता होती है तो वो क्षेत्र खनन नगर के रूप में विकसित हो जाता है और उससे संबंधित जो उद्योग हैं, जैसे जहाँ पर लौह अयस्क मिल रहा है और उससे रिलेटेड जो उद्योग, लौह इस्पात उद्योग जहाँ पर स्थापित किया जा रहा है, तो वो एक औद्योगिक नगर के रूप में विकसित हो जाता है। वो इसलिए कि उस उद्योग में कार्य करने वाले जो व्यक्ति हैं, वो जनसंख्या जो है वो एक अधिकारी वर्ग से एक श्रमिक वर्ग तक व्यक्तियों की वहाँ पर आवश्यकता होती है। और ऐसा नहीं है कि वो एक दिन कार्य करने आए उसके बाद फिर वापस अपने मूल स्थान की तरफ चले गए। उन्हें वहाँ पर हम ये कहें कि वो उनके रोजगार का एक स्थायित्व स्रोत होता है या स्थायित्व माध्यम होता है जहाँ पर वो जीवन भर वो कार्य करेंगे। तो उन उद्योगों में लगे हुए जो श्रमिक या अधिकारी, जितनी भी मतलब जनसंख्या होती है जो कार्य कर रहे हैं, तो उद्योग कहीं पर स्थापित हो रहा है। उद्योग के स्थापित होने से वहाँ पर आवास जो हैं वो विकसित होते हैं और रहने वाले लोगों से रह, वहाँ पर जो लोग रहेंगे उनके कारण यातायात और परिवहन भी वहाँ पर विकसित होता जाता है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि चिकित्सा या शिक्षा से संबंधित जो सुविधाएं हैं वो भी विकसित होने लगती हैं और बाजार भी जो है वो विकसित होने लगता है। तो इस प्रकार से उससे लगी हुई सुविधाओं का भी वहाँ पर निरंतर विकास होता जाता है। तो जहाँ कहीं भी कोई उद्योग स्थापित होता है तो औद्योगिकरण जो है वो किसी नगर के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण कारक होता है। इसके अलावा पूंजी और प्रौद्योगिकी, कोई नगर और ज़्यादा विकसित होगा जब वहाँ पर पूंजी पूंजी की आवश्यकता तो होती है। पूंजी की आवश्यकता चाहे व्यापार के लिए हो, विनिमय के लिए हो या वाणिज्य या परिवहन, किसी भी क्षेत्र के लिए हम बात करें तो हमको पूंजी की आवश्यकता होती ही है और ये हमें बैंक जैसी सुविधाओं से हमें मिलेंगी। तो इस प्रकार की सुविधाओं का नगर में विकास होना आवश्यक होता है और जो नगर प्रौद्योगिकी या टेक्नोलॉजी के संबंध में जितना अधिक विकसित होगा उस नगर का विकास भी उतना ही अधिक होता है। तो पूंजी और प्रौद्योगिकी भी एक महत्वपूर्ण कारक है।
और व्यापार और वाणिज्य तो एक महत्वपूर्ण फैक्टर है ही, क्योंकि जहाँ हम देखते हैं कि नगर में प्राथमिक कार्य तो होते ही नहीं हैं, व्यापार, विनिमय और वाणिज्य से संबंधित कार्य ही होते हैं। तो जहाँ पर भी व्यापार या वाणिज्य से संबंधित कार्य होंगे तो वो नगर के रूप में विकसित होने लगता है। तो बच्चों, ये हो गए नगर या नगरीय अधिवास को प्रभावित करने वाले कारक। अब हम आ, बात करते हैं, जैसे प्राचीन समय से हम देखते आ रहे हैं कि प्राचीन समय में तो आ, आ, वो जो गांव या कोई भी क्षेत्र जो है वो व्यापार की शुरुआत वहीं से होती थी। हम या हम कहें कि किसी गांव से ही व्यापार की शुरुआत होती थी जब प्रारंभिक अवस्था थी, और उसके बाद जब व्यापार वहाँ से होता था तो उस गांव से नगर के बीच में जो क्षेत्र विकसित होता था वो एक कस्बे के रूप में विकसित होता था। फिर धीरे-धीरे वो कस्बा बाजार के रूप में, बाजार से फिर नगर और नगर से फिर महानगर के रूप में विकसित होता आया है। तो प्रारंभिक समय से ही हम देखते आ रहे हैं कि कोई भी एक जो क्षेत्र है वो सीधे नगर के ही रूप में विकसित नहीं होता। एक छोटा कस्बा जो है वो धीरे-धीरे यातायात, परिवहन, व्यापार और वाणिज्य का विकास जैसे-जैसे वहाँ पर होता जाता है तो वो नगर के रूप में परिवर्तित होता जाता है। और आ, हम स्वतंत्रता के बाद से अभी तक देखें तो हम आ, इस नगरीकरण की ओर लगातार बढ़ते जा रहे हैं और हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर मिलने वाली जो सुविधाएं हैं, चाहे वो स्वास्थ्य से संबंधित हो, शिक्षा से संबंधित हो या जीवन की जितनी भी मूलभूत जो सुविधाएं होती हैं जो हमें एक अच्छे जीवन स्तर प्रदान करने के लिए आवश्यक होती हैं, उन सब, उन सभी सुविधाओं के मिलने के कारण गांव में जो रहने वाले लोग हैं उनका आकर्षण लगातार नगरों की तरफ हो रहा है। और हम ये भी देख रहे हैं कि लगातार गांव से नगरों की तरफ जो प्रवास है वो होता जा रहा है। तो यदि एक सामान्य रूप से आपसे एक छोटे प्रश्न के रूप में पूछा जाए कि नगरीय अधिवास क्या होते हैं, तो आपका उत्तर होगा कि एक ऐसी एक ऐसा अधिवास जहाँ पर यातायात, मनोरंजन के साधन, जीवन की मूलभूत सुविधाएं या हम कहें कि व्यापार और वाणिज्य के दृष्टिकोण से जो विकसित हो या जहाँ पर व्यापार और वाणिज्य से संबंधित सुविधाएं विकसित अवस्था में मिलती हैं, वो पूरा क्षेत्र जो है वो नगरीय अधिवास कहलाता है। हम देख रहे हैं कि स्वतंत्रता के बाद से लगातार इस नगरीय जनसंख्या में या नगरों की संख्या में हमें वृद्धि देखने को मिल रही है। नगरों की, नगरों में ये जो मिलने वाली सुविधाएं हैं इनकी चकाचौंध या हम कहें कि यहाँ पर शिक्षा और चिकित्सा के बढ़ते हुए अवसर, रोजगार के बढ़ते हुए अवसर जो हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों से लोगों को नगरों की तरफ आकर्षित करने के एक महत्वपूर्ण फैक्टर हैं।
और इसी कारण हम देख रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों से लगातार प्रवास या लोगों का जो प्रवास है वो नगरीय क्षेत्रों की तरफ हो रहा है। तो भाई नगरीय क्षेत्र में या आ, किसी भी नगरीय अधिवास में इस आ, बढ़ते हुए दबाव के कारण बहुत सारी महत्वपूर्ण समस्याएँ जो हैं वो अब उत्पन्न होने लगी हैं, जो हम इन नगरीय क्षेत्रों को झेलनी पड़ रही हैं। जिसमें प्रमुख रूप से हम देखें तो तीन समस्याएँ तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं जो इन नगरीय अधिवासों में, नगरीय बस्तियों में हमें देखने को मिलती हैं। जो जनसंख्या का दबाव यहाँ पर बढ़ रहा है या ज़्यादा बढ़ने लगा है उसके कारण, जिसमें पर्यावरणीय समस्या है, रोजगार की समस्या और तीसरी आवास की समस्या। तो सबसे पहले हम बात कर लें पर्यावरणीय समस्या पर। तो नगरों में जनसंख्या के इस बढ़ते हुए दबाव के कारण लोग ज़्यादा अधिक संख्या में निवास कर रहे हैं। और आप देखेंगे अपने रायपुर शहर में ही या बिलासपुर शहर की ही यदि हम बात कर लें, यदि आप आए दिन दिल्ली या कानपुर, मुंबई, इन सब का, इन सब शहरों के यातायात की स्थिति अपने न्यूज़ चैनल में यदि आप देखते होंगे तो आपको एहसास होता होगा कि परिवहन या यातायात का दबाव जो है वो कितना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। परिवहन का दबाव तो बढ़ता ही जा रहा है, मतलब इन गाड़ियों की संख्या लगातार टू व्हीलर, फोर व्हीलर गाड़ियों की संख्या बढ़ती जा रही है और ट्रैफिक सिग्नल के पास इनका प्रेशर जो है वो हमें अच्छी तरह से देखने को मिलता है कि दो से तीन सिग्नल पार हो जाते हैं और लास्ट वाली जो गाड़ी है उसका नंबर नहीं आ पाता है। तो कितना ज़्यादा एक लंबी लगी हुई कतारें, गाड़ियों की लंबी लगी हुई कतारें जो हैं वो यातायात के बढ़ते दबाव को हमारे सामने प्रदर्शित करती हैं। और इसके साथ जो नगरों में औद्योगिकरण बढ़ रहा है, लगातार कल कारखानों की संख्या बढ़ रही है और इससे बढ़ इससे निकलने वाले जो विषैले और जहरीले हम कह सकते हैं गैसें हैं, उनकी मात्रा हमारे वातावरण में मतलब वायुमंडल में लगातार फैलती जा रही है। चाहे हम बात कर लें सल्फर डाइऑक्साइड की, कार्बन मोनोऑक्साइड की या नाइट्रस ऑक्साइड की, इस प्रकार के जो बहुत सारे ऐसे विषैले जहरीले रसायन हैं जो हमारे वातावरण को, पर्यावरण को प्रदूषित कर रहे हैं। तो पर्यावरण से संबंधित जब हम समस्या की बात करते हैं तो मुख्य रूप से इसका प्रभाव हमें वायु में और जल में ही देखने को मिलता है। वायु में तो इन जहरीले गैसों की बढ़ती मात्रा, और जब हम जल की बात करें तो हम देखते हैं जैसे दिल्ली के पास यमुना नदी जो है वो एक नाले का रूप ले लिया है इसने। इसी प्रकार हम कानपुर की बात करें तो कानपुर में जो चमड़ा उद्योग है उसने इतना ज़्यादा वहाँ पर गंगा नदी को प्रदूषित कर दिया है। तो इसी प्रकार कानपुर ही नहीं, गंगा नदी के तट के किनारे किनारे जितने भी जो औद्योगिक क्षेत्र हैं, इन औद्योगिक क्षेत्रों से जो अपशिष्ट या सीवरेज का पानी जो गंगा नदी में बहाया जाता है तो वो उस नदी के स्वनियंत्रण से बाहर हो जाता है और उस लेवल से ऊपर हो जाता है कि उसमें मिलने वाले जो सूक्ष्म जीव जंतु हैं वो उसे स्वतः नियंत्रित नहीं कर पा रहे हैं। और बहुत ज़्यादा जो गंगा और यमुना नदी जो हमारी हैं वो प्रदूषण लेवल के बहुत ऊपर चल रही हैं, जिसे कंट्रोल करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हो गया है। और दूसरी चीज़ हम देख रहे हैं कि इन नगरों में जो बढ़ता डामरीकरण है, सड़कों को जो पक्का किया जा रहा है, जिसके कारण नालियों को पक्का किया जा रहा है, जिससे जो वर्षा का जल है वो व्यर्थ ही बह जाता है और धरातल जो है वो उसे सोख नहीं पाता। और इसके कारण हम देखते हैं कि लगातार धरातली जल का जो स्तर है वो भूमिगत जल स्तर का लेवल जो है वो क्रमशः नीचे जाता जा रहा है। मतलब गर्मियों के दिन में तो बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जो इस गिरते हुए ग्राउंड लेवल की समस्या से ग्रसित हो जाते हैं और पानी की एक विकट समस्या उन्हें झेलनी पड़ती है। तो ये हो गई आपकी पर्यावरणीय समस्याएँ, जिसमें मुख्य रूप से हमने जैसा कहा कि वायु और जल प्रदूषण की समस्या जो है ये एक बहुत महत्वपूर्ण समस्या है। इसके साथ रोजगार, ग्रामीण क्षेत्रों से जो लोग यहाँ प्रवास करके आ रहे हैं या फिर किसी भी कारण से जो नगरीय जनसंख्या में हम वृद्धि देखने को मिल रही है हमें, तो इस जनसंख्या को कहाँ से हम रोजगार उपलब्ध करा पाएँगे? मतलब अवसर तो है, लेकिन लगातार जिस अनुपात में जनसंख्या बढ़ रही है तो उस अनुपात में उन्हें रोजगार के अवसर उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं हम, जिसके कारण हम देखते हैं जो मुख्य आवासीय क्षेत्र होते हैं उनके आसपास या जो हम कहें कि नगरीय कॉलोनियों के आसपास और दूसरा जो है वो आपके किसी औद्योगिक क्षेत्र के आसपास मलिन बस्ती या जो झुग्गी झोपड़ी वाले क्षेत्र जो हैं वो बहुत ज़्यादा विकसित हो जाते हैं। और जहाँ पर एक छोटे से कमरे वाले घर में लगभग सात से आठ सदस्य रहते हैं और वहाँ पर बहुत सटे सटे हुए घर जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पर सड़कों का तो अभाव मिलेगा ही और साथ ही साथ जो सीवरेज से संबंधित समस्याएँ हैं या पीने के पानी, दूषित पानी की जो समस्या है, ये सभी समस्याएँ उन बस्तियों में एक आम बात होती है, एक आम समस्या होती है। और इन बस्तियों की जो बढ़ती हुई संख्या है वो नगरों के लिए एक चिंतनीय विषय है, या इनका नियोजन करना, इनका प्लानिंग करना अब उनके लिए एक महत्वपूर्ण आवश्यकता अभी के समय में, वर्तमान समय में हो गई है।
और साथ ही साथ दूसरी चीज़ हम ये देखेंगे कि वो नगरों में तो आ जा रहे हैं रोजगार के अवसर की तलाश में, और जब रोजगार नहीं मिल पा रहा है तो ये इन बड़ी कॉलोनियों में कुछ श्रमिक वर्ग के रूप में, मजदूरी के रूप में कार्य करते हैं, और इसके कारण इन झुग्गी झोपड़ियों वाली बस्तियों की जो बढ़ती संख्या है, जिसके कारण एक असामाजिक असमानता की स्थिति भी हमें पूरे समाज में देखने को मिलती है, जिससे सामाजिक असमानता को भी बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलता है। तो इस रोजगार की समस्या को दूर करने के लिए भी आ, कुछ जो उपाय हैं वो किए गए हैं, जिससे कि आ, लोग ग्रामीण क्षेत्र से नगरों की तरफ रोजगार की तलाश में आ, उनके प्रवास की थोड़ी कमी आए। तीसरा है आवास की समस्या। तो आवास की समस्या भी एक मूलभूत समस्या है, क्योंकि जो लोग आ रहे हैं नगरों की तरफ उन्हें रहने के लिए एक छत तो आ, चाहिए ही, एक आवास की आवश्यकता होगी ही। और लगातार हम देख रहे हैं कि औद्योगिकरण और बढ़ती जनसंख्या का जो दबाव है, जिससे यहाँ पर आवास की समस्या उपलब्ध हो रही है, आवास की समस्या जो है वो बढ़ती जा रही है, और इसका परिणाम अपने आसपास के नगरों में ही बढ़ती हुई बहुमंजिला इमारतों के रूप में देखते हैं, क्योंकि भूमि की कमी हो गई है, जिससे यहाँ पर इंडिविजुअल जो मकान हैं वो उनमें कमी देखने को मिलती है और बहुमंजिला इमारतें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। और साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि इसके कारण भूमि की कमी हो रही है, और भूमि की कमी है तो लोगों के लिए आवास की भी समस्या जो है वो उत्पन्न हो रही है। तो ये जो तीन मूलभूत समस्याएं हैं, चाहे वो पर्यावरणीय समस्या हो, रोजगार की समस्या हो या आवास की समस्या, आज वर्तमान समय में ये बढ़ते नगरीकरण के एक महत्वपूर्ण समस्या के रूप में उभर रहे हैं, और इनका निराकरण करना, इनका निरा-, निदान करना जो है ये आज हमारे लिए एक महत्वपूर्ण आवश्यक कार्य हो जा, आवश्यकता इसकी महसूस की जा रही है कि हम प्लानिंग करके इन समस्याओं से कैसे निपटे, कैसे इनका समाधान या इन समस्याओं का हल निकालें। बच्चों, ये चैप्टर जो है इससे संबंधित प्रश्नों के संबंध में पहले ही हमने हमने चर्चा की थी कि ग्रामीण अधिवास से संबंधित कौन-कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अब यदि हम ओवरऑल की बात करें तो आपसे पूछा जा सकता है जैसे क्रॉल क्या है, है ना, या जापान में लकड़ी के मकान ही क्यों बनाए जाते हैं। इसके साथ ही साथ ग्रामीण और नगरीय अधिवास में क्या अंतर होता है। छोटे प्रश्न के रूप में ग्रामीण अधिवास क्या है, नगरीय अधिवास क्या है, या बस्तियां किसे कहते हैं।
फिर इसके साथ ही आपसे नगरीय अधिवास की विशेषताएं क्या होती हैं, ग्रामीण अधिवास की विशेषताएं क्या होती हैं, ग्रामीण अधिवास को प्रभावित करने वाले कारक, नगरीय अधिवास को प्रभावित करने वाले कारक और इन दोनों ही अधिवासों के प्रकार के विषय में पूछा जा सकता है। तो इस तरह से आपको पूरे चैप्टर को तैयार करना है। और हाँ, जैसे मैंने कहा कि जब हम प्रतिरूप की बात कर रहे हैं या ग्रामीण अधिवास के प्रकार की जब हमने चर्चा की थी तो आपको इसे चित्र के माध्यम से इन उत्तरों को रिप्रेजेंट करना है।